असफलता एक चुनौती है, इसे तुम स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, इसे तुम स्वीकार करो। क्या कमी रह गई है देखो और सुधार करो। जब तक न हो सफल तुम, जब तक न हो सफल तुम, नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हेलो दोस्तों, Maths with Arun में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बेईमान दुकानदार से रिलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस निकालने वाले क्वेश्चंस को। और दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिए। तो आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों पहला क्वेश्चन से, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान लागत मूल्य पर बेचता है, परंतु वह एक किलोग्राम बाट की बजाय 900 ग्राम वजन का इस्तेमाल करता है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या है? हमसे क्या कहा गया है, कोई एक बेईमान दुकानदार है जो क्या करता है, अपना जो सामान है वो लागत मूल्य पर ही बेचता है, मतलब जितने में उसने खरीदा उतने में ही बेचने की बोलता है। लेकिन करता है क्या, वो एक किलोग्राम बाट की बजाय कितने का यूज़ करता है, 900 ग्राम वजन का इस्तेमाल करता है। मान लीजिए एक किलोग्राम एक हज़ार ग्राम मान लेते हैं अपन, एक हज़ार ग्राम एक दुकानदार जो है वो एक हज़ार ग्राम बाट का यूज़ करता है, लेकिन कहा क्या है कि वो एक की किलोग्राम बजाय 900 ग्राम का यूज़ करता है, यानी कि वो 900 ग्राम बाट का ही यूज़ कर रहा है। मान लेते हैं एक किलो में 1000 ग्राम होते हैं, तो कितने ग्राम का बाट का यूज़ कर रहा है, 900 ग्राम। लेकिन उसने कहा, कहा क्या है, वो अपने सामान को लागत मूल्य पर ही बेचता है, यानी कि वो कितने पर बेचता है, वो 1000 पर ही बेचने का दावा करता है। यानी कि वो जितने में खरीदता है, मान लो एक, एक किलोग्राम का जो बाट था वो बोलता है कि मैं 1000 ग्राम पर ही बेचता हूँ, लेकिन क्या करता है वो दुकानदार क्या है जो बेईमान है, वो एक किलोग्राम बाट की जगह 900 ग्राम बाट का ही यूज़ करता है। तो हम यहाँ पर देखते हैं वो 900 का यूज़ कर रहा है और हमसे बोलता है कि पूरे में बराबर लागत मूल्य पर ही बेचता हूँ। तो यहाँ से यहाँ का डिफरेंस कितना आया है, 900 और 1000 के बीच का डिफरेंस आया है 100 का, यानी कि वो 900 ग्राम बेचता है हमें और बोलता है कि मैं 1000 ग्राम दे रहा हूँ, यानी कि उसे लाभ कितना हो रहा है, सौ बटे नौ सौ करेंगे, क्योंकि नौ सौ का ही वो सामान दे रहा है, इंटू करेंगे सौ, दो शून्य से दो शून्य कटेगा, सौ को अगर नौ से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट के हिसाब से उसे लाभ होगा, यानी कि उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा, ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट, यही इसका आंसर होगा। आइए दोस्तों इसी क्वेश्चंस को हम एक बार और समझते हैं। एक कोई बेईमान दुकानदार था जो क्या बोलता है, वो अपने सामान को लागत मूल्य पर ही बेचता है। मान लीजिए उसने सौ ग्राम, एक हज़ार ग्राम की कोई वस्तु खरीदी और वो बोलता है कि मैं एक हज़ार ग्राम पर ही बेच रहा हूँ, यानी कितने पर बेच रहा हूँ, एक हज़ार पर ही बेच रहा है। लेकिन वो क्या करता है कि गलत बाट का यूज़ करता है, 900 ग्राम वजन का ही इस्तेमाल करता है, यानी कि वो 1000 ग्राम बाट की जगह 900 ग्राम बाट का ही यूज़ कर रहा है, तो उससे फिर भी लाभ हो रहा है। वो बोलता है हमें मैं बराबर लागत मूल्य पर बेच रहा हूँ, और जबकि वो तोल कितना रहा, 900 ग्राम ही तोल रहा है। तो यहाँ पर हमें 100 का लाभ, यहाँ पे यहाँ पर दुकानदार को 100 का लाभ हो रहा है। 100 का लाभ कितने के ऊपर हो रहा है, 900 के ऊपर। तो यहाँ पर बटे में 900 और परसेंटेज के हिसाब से इंटू करेंगे 100, तो आंसर आ जाएगा ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत का लाभ होता है उसे। तो आइए दोस्तों इसी टाइप का हम अगला क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, इसमें हमें कहा गया है एक बेईमान व्यापारी अपना सामान पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता है और एक किलोग्राम बाट के स्थान पर 920 ग्राम वजन का इस्तेमाल करता है, तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। हमसे क्या कहा है, कोई एक बेईमान व्यापारी है जो क्या करता है, पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता है, यानी कि एक हज़ार ग्राम का जो बाट का वो यूज़ करता है उस पर कितना पंद्रह परसेंट लाभ कमाता है वो, यानी कि पंद्रह परसेंट बटे सौ करेंगे तो जीरो से जीरो और हो जाएगा एक सौ पचास, यानी कि वो एक हज़ार पर एक सौ पचास और ज़्यादा कमा रहा है, यानी कि एक हज़ार ग्राम का कोई बाट यूज़ कर रहे हैं तो उस पर पंद्रह परसेंट लाभ कितना हो रहा है, तो एक हज़ार में डेढ़ सौ को और जोड़ लेंगे तो हमारे पास हो जाएगा ग्यारह सौ पचास। कितने का यूज़ कर रहा है वो, ग्यारह सौ पचास बोलता है, लाभ कमाता है। लेकिन फिर वो क्या करता है कि एक किलोग्राम जो बाट था, जो एक हज़ार ग्राम का जो बाट था, उसके स्थान पर उसने क्या किया, नौ सौ बीस ग्राम का वजन का ही तोल किया, यानी कि वो नौ सौ बीस ग्राम ही तोलता है। आइए दोस्तों इसी को एक बार और समझते हैं। एक बेईमान व्यापारी था जो बोलता है कि वो अपने सामान को पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता है और एक किलोग्राम बाट के स्थान पर 920 ग्राम वजन का इस्तेमाल करता है, यानी कि एक हज़ार ग्राम था उस पर वो पंद्रह परसेंट का लाभ कमाता है। तो पंद्रह परसेंट का लाभ निकालेंगे कितना हो जाएगा, एक सौ पचास। तो एक हज़ार में एक सौ पचास जोड़ेंगे तो ग्यारह सौ पचास रुपये में बेचने के बोलता है। लेकिन करता क्या है कि वो एक किलोग्राम बाट यानी कि एक, एक हज़ार ग्राम बाट के स्थान पर 920 ग्राम वजन का ही इस्तेमाल करता है, यानी कि वो 920 का ही इस्तेमाल करता है।
तो हम यहाँ से यहाँ का डिफरेंस देखेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, ये डिफरेंस आ जाएगा जीरो तीन और दो, यानी कि दो सौ तीस का डिफरेंस आ रहा है। दो सौ तीस का डिफरेंस कितने के ऊपर आ रहा है, नौ सौ बीस के ऊपर, यानी कि उससे दो सौ तीस का लाभ होता है कितने के ऊपर, नौ सौ बीस के ऊपर, और परसेंटेज के हिसाब से इंटू सौ कर देंगे। तेईस से कटेगा ये बानवे, जीरो से जीरो कट जाएगा, तेईस से बानवे कटेगा, तेईस चौक बानवे, और चार से काटेंगे सौ को पच्चीस बार, यानी कि उसे पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस टाइप के क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे। तो आइए दोस्तों इसी टाइप का हम अगला क्वेश्चंस करते हैं जिसमें वो नुकसान की बात करता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एक बेईमान व्यापारी अपना सामान नौ प्रतिशत के नुकसान पर बेचता है और एक किलोग्राम बाट की बजाय 840 ग्राम वजन का इस्तेमाल करता है, तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करो। हमसे क्या कहा गया, एक कोई बेईमान व्यापारी है जो नौ प्रतिशत के नुकसान पर बेचने के बोलता है, यानी कि जो एक किलोग्राम जो बाट था उस पर इससे कितना नौ प्रतिशत का नुकसान हो रहा है, यानी कि नौ बटे सौ करेंगे और दो शून्य से दो शून्य, यानी कि वो नब्बे नब्बे रुपए कम के हिसाब से, यानी नब्बे ग्राम कम बेचता है। क्यों? क्योंकि नौ परसेंट के नुकसान पर बेच रहा है। तो हम मान लेते हैं यहाँ पर कोई भी एक हज़ार ग्राम का कोई बाट था, उस पर वो नौ परसेंट नुकसान के हिसाब से कितने में बेच रहा है, अगर एक हज़ार में से नब्बे घटाएंगे तो हो जाएगा नौ सौ दस ग्राम बेचने की बोलता है। लेकिन फिर कहा क्या गया है कि वो एक किलोग्राम बाट की बजाय आठ सौ चालीस ग्राम वजन का इस्तेमाल करता है। कितने का इस्तेमाल कर रहा है वो बाट का? आठ सौ चालीस ग्राम का ही इस्तेमाल कर रहा है, यानी कि वो आठ सौ चालीस ग्राम बाट का बोलता है, हम आठ सौ चालीस ग्राम वजन यूज़ करता है और हमसे बोलता है कि नौ सौ दस ग्राम पर मैं दे रहा हूँ। तो यहाँ से यहाँ का डिफरेंस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये होता है सत्तर, और सत्तर का लाभ कितने पर हो रहा है, आठ सौ चालीस पर, तो सत्तर बटा कर देंगे हम आठ सौ चालीस, आठ सौ चालीस और परसेंटेज के हिसाब से इंटू सौ, एक शून्य से एक शून्य, सात से कटेगा चौरासी, बारह सात चौरासी, और इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो बारह आठ छियानवे बचेगा चार बटा बारह, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं चार एकम चार, चार त्रि बारह, यानी कि आठ सही एक बटा तीन प्रतिशत का उसे लाभ होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बेईमान व्यापारी या बेईमान दुकानदार वाले क्वेश्चंस को सोल्व किया है। और दोस्तों यदि आप भी अगर कहीं भी सामान लेने खरीदने जाते हो तो ज़रूर ध्यान लगाइए कि आपको भी कोई बेईमान व्यापारी जो कम बाट का वजन यूज़ करके आपको कोई सामान तोलता है तो आप इसका अवश्य ध्यान लगा सकते हैं। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलिए। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।